सभी साथियों को प्यार भरा नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे हैं, मस्त हैं, स्वस्थ हैं और अपनी पढ़ाई को बिल्कुल तैयारी दे रखी है आपने, अच्छे ढंग से धार दे रखी है। एक बार फिर से स्वागत आप सभी का आपके अपने परिवार में, नेवरी परिवार में, और स्वागत करने के लिए तैयार हमेशा की ही तरह आपका होस्ट, आपका दोस्त विजेंद्र सिंह नेवरी। साथियों, अपन पढ़ रहे हैं कक्षा सात। कक्षा सात में हमारा राजस्थान, हमारे राजस्थान में चैप्टर फर्स्ट जो था उसको अपन ने दो भागों में किया। आज अपन चैप्टर जो सेकंड है खनिज एवं ऊर्जा संसाधन, इसको लेके चलेंगे और इसमें स्पेशल अपन बात करने वाले हैं किसकी, खनिजों की। नेक्स्ट क्लास में अपन बात करेंगे ऊर्जा संसाधन की। ये जो क्लास है किसके लिए महत्वपूर्ण होने वाली ये मैं बता देता हूं। ये क्लास REET के लिए भी उतनी उपयोगी है जितनी ये क्लास PATWAR के लिए उपयोगी है। PATWAR के साथ साथ वनपाल है, उसमें भी ये चैप्टर आएगा। वनपाल के साथ साथ वन रक्षक है, वहां भी ये चैप्टर है। इसके साथ जो आपका फर्स्ट ग्रेड है वहां पे भी फर्स्ट पेपर में है। बात करें सेकंड ग्रेड है वहां भी है। यानी कुल मिला के मैं यूं कहूं राजस्थान की सभी जो परीक्षाएं हैं जहां पे राजस्थान ज्योग्राफी आती है उन सभी के लिए ये क्लास रामबाण साबित होने वाली है। तो फटाफट क्लास को शुरू करने से पहले एक बार अपने सभी साथियों तक पहुंचा दीजिएगा और फिर करते हैं अपन क्लास को शुरू, क्योंकि मिलता उन्हीं को है जो लगातार मेहनत करते हैं, निरंतरता बना के रखते हैं, एक दिन से कुछ नहीं होने वाला। करते हैं क्लास को शुरू। तो साथियों हो जाओ तैयार, अपन कर देते हैं क्लास को स्टार्ट। पहले नंबर पे यहां कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है देखिएगा, प्राकृतिक संसाधनों में, प्राकृतिक संसाधनों में खनिज संसाधन महत्वपूर्ण है। राजस्थान में विभिन्न प्रकार के खनिज हैं, ये पाए जाते हैं। दैनिक उपयोग में आने वाली अनेक वस्तुएं खनिजों से प्राप्त उत्पादों से निर्मित होती हैं। औद्योगिक विकास के लिए खनिजों की उपलब्धता यह महत्वपूर्ण होती है। बिल्कुल सही बात है। अब बात आती है खनिज किसे कहते हैं। सीधा सीधा प्रश्न आ जाए कि खनिज क्या है, तो साथियों याद रखेंगे खनिज है वो एक निश्चित रासायनिक संगठन वाला भौतिक पदार्थ है जिन्हें खानों से खोद कर निकाला जाता है, जैसे सीसा, जस्ता, चूना, पत्थर, अभ्र, कोयला, तांबा, लोहा, खनिज तेल आदि आदि। ये क्या है? ये खनिज हैं। आपको सीधा सीधा याद रखना है कि खनिज किसे कहते हैं। एक निश्चित रासायनिक संगठन वाला जो भौतिक पदार्थ है वो मित्रों क्या कहलाता है, तो आप कहेंगे उसे कहते हैं खनिज। जैसे कि सीसा, जस्ता, चूना, पत्थर, अभ्र, कोयला, तांबा, लोहा आदि। चलो ठीक ठीक बात है, तो खनिज है। लेकिन अब बात आती है कि गुरुजी खनिज जो हैं इनका क्या किया जाता है, खनन किया जाता है। अभी एक प्रश्न आया था, ऐसे प्रश्न आ जाएंगे, ये सामान्य प्रश्न है, कोई स्पेशल प्रश्न नहीं है, लेकिन ऐसे प्रश्नों के लिए आपको थोड़ी बहुत जानकारी जरूरी है। अगर प्रश्न हमारे नॉलेज में आ जाता तब वो जाके सामान्य बनता है, और जब तक हमारे नॉलेज में नहीं होता अपन सोचते हैं क्या पता कितना स्पेशल है। खनिज को निकालेंगे तो क्या करना पड़ेगा मित्रों, खनन करना पड़ेगा। और ये जो खनन है इसके कई से एक प्रकार हो सकते हैं। जैसे कि मान लीजिएगा नंबर एक पे यहां पे मैं लिखता हूं आखनन।
उसके बाद में मैंने यहां नंबर दो, दो नंबर लगा के मैंने यहां पे लिख दिया, मान लेते हैं विवृत खनन। क्या लिख दिया? विवृत खनन लिख दिया, विवृत खनन। उसके बाद में मैंने नंबर तीन लगा के लिख दिया कूपकी खनन, कूपकी खनन। और उसके बाद मैंने नंबर चार लगा के साथियों लिख दिया प्रवेधन। अब ये खनिजों को निकालने की प्रक्रिया है। अभी कांस्टेबल एग्जाम में ऐसा प्रश्न आया था। अब जब प्रश्न आ जाता है फिर अपन पीछे भागते हैं, उससे पहले ही भाग लें, क्या पता अपने भी आ जाए। आखनन का मतलब है खनिज जब निकालेंगे, खनिज का मतलब खनन करने की क्रिया है, वो खनिज। आखनन का मतलब आप यूं मान के चलें जो बिल्कुल सतह के निकट होते हैं, सतह के जो निकट होते हैं उनको निकाला जाए। जैसे मान लीजिए ये आपका सतह है और इस प्रकार से ये जैसे पृथ्वी है अपनी, ऐसे ऐसे करके, और बिल्कुल सतह के निकट, यानी यहां पे कोई खनिज है, अब उसको खोद के निकाल लिया, इसे क्या कहेंगे? ये आखनन है। एक आता है विवृत खनन, थोड़ा सा परत को हटाया जाए। क्या कह रहा हूं मैं? थोड़ा सा परत को, यानी कम गहराई में, यहां मैं लिख दूं साथ साथ कि कम गहराई में जो खनिज पाए जाएं, कैसी गहराई में? कम गहराई में जो खनिज पाए जाते हैं, बिल्कुल ऊपर वाली परत को, यानी मैं यहां लिख रहा हूं इसका पृष्ठीय, पृष्ठीय स्तर को हटा के, यानी पृष्ठीय स्तर को हटाकर ऊपर वाली परत को हटाकर जो खनिज निकाले जाते हैं, जो खनन की प्रक्रिया, उसे कहते हैं विवृत खनन। एक आता कूपकी खनन। कूपकी खनन मतलब क्या होता है गुरुजी? सुनिएगा। कूपकी खनन का मतलब जहां गहरे गहरे कुएं बनाए जाएं, यानी खनिजों के निक्षेप तक पहुंचने के लिए गहन वेधन किया जाए, यानी कूपक बनाए जाएं, जैसे कि कोयले की खदानें होती हैं, वो खनन कौन सा? कूपकी खनन। जैसे इस प्रकार से, इस प्रकार से, एक मिनट, हाँ, इस प्रकार से गहरी गहरी खानें बनाई जाएं और वहां से फिर निकाला जाए, उसे क्या कहेंगे? कूपकी खनन। एक आता परवेधन, यानी जो पेट्रोलियम निकालते हैं अपन लोग, पेट्रोलियम है, प्राकृतिक गैस है, ये धरातल के काफी नीचे हैं, ये काफी नीचे से पेट्रोलियम, यानी मैं इधर लिख देता हूं पेट्रोलियम और जो प्राकृतिक गैस है इसको निकालने की जो विधि है वो क्या कहलाती है? प्रवेधन। सबसे ऊपरी ऊपर क्या होगा? आखनन। आखनन के बाद में विवृत खनन, उसके बाद में कूपकी खनन और लास्ट में कौन सा? प्रवेधन। तो पेट्रोलियम है, प्राकृतिक गैस है, ये कौन सी विधि से बाहर निकाला जाता है? तो मित्रों याद रखिएगा ये निकाला जाता है किसके माध्यम से? आपका प्रवेधन के माध्यम से। पहला आखनन है सतह के निकट, उससे थोड़ा नीचे विवृत खनन, उससे काफी नीचे कूपकी खनन, कोयला वगैरह निकाला जाता है। प्रवेधन का मतलब पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस। उम्मीद करता हूं आपको ये जानकारी समझ में आ रही होगी। अगर समझ में आ रही है तो क्लास को आप शेयर कर दीजिएगा। अब मित्रों बात करते हैं अपन खनिजों के प्रकार की। अब बात करेंगे अपन खनिजों के प्रकार की। खनिजों के प्रकार में यहां तीन टाइप आपको लिखे हुए दिख रहे हैं। नंबर एक पे साथियों क्या लिखा हुआ है? नंबर एक पे धात्विक खनिज, यानी जिन खनिजों में धातु की मात्रा पाई जाती है उन्हें अपन क्या कहते हैं? धात्विक खनिज कहते हैं। चलो अच्छी बात है। इन खनिजों को गलाकर नवीन उत्पाद प्राप्त किए जा सकते हैं, ये कठोर होते हैं और इनमें क्या होती है? चमक होती है। चलो, इनमें क्या पाई जाती है? धातु पाई जाती है। अब अगर इनको गलाकर नवीन उत्पाद प्राप्त किया जाता है, यानी इनका जो कच्चा रूप है, इनका जो कच्चा रूप है उसको अपन क्या नाम दे सकते हैं? उसको अपन एस्क नाम दे सकते हैं। कच्चे रूप को क्या कहा जाएगा? एस्क। जैसे अपन लोहा बोलते हैं लेकिन लोहे के एस्क होते हैं, लोहे के एस्क होते हैं। उसी प्रकार जैसे अपन बोलते हैं एल्यूमिनियम, तो एल्यूमिनियम का एस्क होता है बॉक्साइट। लोहे के भी चार एस्क है ना, कोयले के भी एस्क होते हैं क्या? कोयले के एस्क नहीं होते हैं, कोयले के रूप हैं वो, लोहे के एस्क होते हैं। पहले मैं बाद में हम, या पहले हम बाद में मैं, पहले मैं आएगा मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, सिडेराइट, लिमोनाइट है। तो याद रखेंगे मित्रों, कच्चा रूप क्या कहलाता है? तो आप कहेंगे कच्चे रूप को एस्क कहते हैं। अब बात आएगी कि जो धात्विक खनिज हैं ये कौन कौन से हैं, कौन कौन से खनिज हैं, इनको अपन धात्विक खनिजों की श्रेणी में रख सकते हैं। देखिएगा सीधा सीधा प्रश्न आ जाए कि धात्विक खनिज, नॉर्मल सा प्रश्न आता है, लोहे एस्क ये कैसा खनिज है? तो आप कहेंगे लोहे एस्क ये धात्विक खनिज। एक मिनट, सारणी नीचे नीचे देख लेंगे अपन। उसके बाद अधात्विक खनिज, अधात्विक खनिज में याद रखेंगे इन खनिजों में धातु की मात्रा नहीं पाई जाती है, ये प्रकृति में जैसे मिलते हैं वैसे ही इनको उपयोग में लाया जाता है, अर्थात इसमें बदलाव नहीं किया जा सकता। कहने का मतलब चूना पत्थर है उसको डिजाइन अलग दे देंगे, लेकिन है अधात्विक ना। स्रोक फॉस्फेट है उसका रूप बदल देंगे, लेकिन उसको गला के उसका नया रूप नहीं बनाया जाता, उसको आकार अलग दे दिया जाता है। तो ये क्या है, ये जैसे हैं प्रकृति में वैसे इनको काम में ले लेते हैं, अधात्विक हो गए। ऊर्जा खनिज, जिन खनिजों से हमें एनर्जी मिल रही है उन्हें अपन क्या कहते हैं? आपका ऊर्जा खनिज। जैसे कोयला है, पेट्रोलियम है, प्राकृतिक गैस है, ये सारे कैसे खनिज हैं? तो आप कहेंगे ये ऊर्जा खनिज। एक और आता है नंबर चार पे मैं लिख दूं, आणविक खनिज, जिनके विखंडन से हमें एनर्जी मिलती है उनको क्या कहा जाता है साथियों? तो आपका उत्तर आएगा उनको कहा जाता है आणविक खनिज। क्या कहा जाता है उनको? आणविक खनिज कहा जाता है। ये छोटी सी बात आपको याद रख लेंगे। अब देखिएगा, अब बात आ रही है कौन कौन से धात्विक खनिज हैं और कौन कौन से अधात्विक खनिज हैं। नॉर्मल चीजें जो अपनी परीक्षा में आ सकती हैं वो।
लोहा अयस्क कैसा है? धात्विक है। मैग्नीज कैसा है? धात्विक है। सीसा जस्ता कैसा है? धात्विक। चांदी कैसा है? धात्विक है। तांबा कैसा है? धात्विक है। उसके बाद में मैं यहां लिख दूं क्रोमाइट कैसा है, क्रोमाइट ये भी धात्विक है। मैंने कहा सोना कैसा है, ये भी धात्विक है। मैंने यहां लिख दिया टंगस्टन कैसा है, ये भी धात्विक ही है। और अपने राजस्थान में तो स्पेशल यही पाए जाते हैं, लोहा अयस्क भी है, मैग्नीज भी है, सीसा जस्ता है, चांदी है, तांबा है, टंगस्टन है, सोना है। क्रोमाइट तो ज्यादा है ही नहीं, ये तो स्पेशल कुछ कुछ जगह मिलता है। लेकिन अब यहां पे बात यह आ जाती है मित्रों, हाँ बॉक्साइट भी है, बिल्कुल बॉक्साइट भी होते हैं, लेकिन इनमें अब एक वर्गीकरण करेंगे अपन कि कौन से, ये सारे के सारे धात्विक हैं, लेकिन यहां दो कैटेगरी बन जाती है। धात्विक में एक होता है लोह धात्विक और एक होता है अलोह धात्विक। लोह धात्विक मतलब जहां लोहा पाया जाए, जिन खनिजों में लोहा पाया जाए वो लोहे धात्विक हैं, और जिनमें लोहा नहीं पाया जाए वो एलो धात्विक तो हैं लेकिन लोहा नहीं। जैसे मैंने कहा सोना, अब सोने में लोहा होता है क्या? नहीं होता। जैसे मैंने कहा चांदी, लोहा होता है? नहीं होता। जैसे मैंने कह दिया तांबा, लोहा होता है? नहीं होता। जैसे मैंने कह दिया सीसा, लोहा होता है? नहीं होता। है तो धात्विक लेकिन अलोह धात्विक है। उसी प्रकार मैंने कहा जैसे लोहा अयस्क है, अब लोहा अयस्क में तो लोहा है ही, खुद ही है। उसके बाद मैंने कहा मैग्नीज है, इसमें भी लोहे का अंश लोहांश होता है। जैसे मैंने कहा क्रोमाइट है, ये कैसे हैं? लोहे। सीसा, जस्ता, चांदी, तांबा, ये कैसे हैं? एलो है। चलो ये तो हो गए धात्विक, कोई ट्रिक नहीं है, ट्रिक बच्चों को बताई जाती। अब बात करते हैं मित्रों अधात्विक, धातु नहीं है। जैसे चूना पत्थर कैसा है? अधात्विक है। जैसे जिप्सम कैसा है? अधात्विक है। संगमरमर, अब्रक, रॉक फॉस्फेट, नाम याद करने हैं। जिप्सम कैसा है? अधात्विक है। रॉक फॉस्फेट कैसा है? अधात्विक है। बाकी आपको कुछ नहीं याद करना, जितने भी पत्थर होते हैं ये सारे के सारे साथियों क्या होते हैं? अधात्विक खनिजों की श्रेणी में आते हैं। मुख्य मुख्य कई दफा पूछ लिया जाता है। अब्रक कैसा है? अधात्विक है, याद रखिएगा। जिप्सम कैसा है? अधात्विक है। रॉक फॉस्फेट कैसा है? अधात्विक है। बाकी चाहे वो गिया पत्थर है, चाहे चूना पत्थर है, चाहे आपका वो कोई सा भी पत्थर है, सारे के सारे कैसे होते हैं? अधात्विक। ऊर्जा खनिज की बात करते हैं तो कोयला है, खनिज तेल है, प्राकृतिक गैस है, ये कैसे हैं? तो याद रखिएगा ये ऊर्जा संसाधन है, ऊर्जा खनिज है। अब आगे चलते हैं अपन, एक एक खनिज की बात कर लेते हैं। यहां पे एक बात कही जा रही, राजस्थान का वोलेस्टोनाइट में, जस्पर में, सीसा जस्ता में एकाधिकार।
एकाधिकार शब्द का मतलब ही क्या है, पहले इसको समझ लेते हैं। एकाधिकार का मतलब वोलेस्टोनाइट, जास्पर, सीसा जस्ता, ये राजस्थान के अलावा कहीं नहीं होते हैं, ये राजस्थान के अलावा कहीं नहीं होते हैं। होने को मैं और भी लिख सकता हूं, जैसे सेलेनाइट, इसके मामले में भी राजस्थान का एकाधिकारी है। सेलेनाइट में राजस्थान का एकाधिकार है, वोलेस्टोनाइट में, जस्पर में, सीसा जस्ता में। ये राजस्थान के अलावा पूरे भारत में कहीं नहीं होते हैं। यानी 100% उत्पादन कौन करता है, तो आपका उत्तर आएगा 100% उत्पादन अपना राजस्थान करता है। एक और नाम लिखता हूं मैं, सिलिसियस, ये भी प्रश्न आ सकता है, नया है। सिलिसियस है, ये आपने पढ़ा नहीं होगा। सिलिसियस, सेलेनाइट, वोलेस्टोनाइट। नाइट के मामले में राजस्थान का कोई आपके एकाधिकार है, याद रखेंगे। सीसा जस्ता जस्पर, इनके अंदर भी राजस्थान का क्या है, एकाधिकार। अब फिर आगे बात आती है गुरुजी, इनके अलावा और ऐसे खनिज भी हैं जिनमें राजस्थान अग्रणी है, बिल्कुल अग्रणी है। अगर बात करें वो कौन कौन से खनिज है जिनमें राजस्थान अग्रणी, जैसे संगमरमर के मामले में राजस्थान है वो अग्रणी है। गुरुजी कितना होता है? राजस्थान में 90% मार्बल होता है, देश के कुल मार्बल का 90% राजस्थान में। जैसे मैंने कहा ग्रेनाइट है, इसके मामले में भी राजस्थान अग्रणी है। कोटा स्टोन में है, बलुआ पत्थर में, चांदी, चांदी के मामले में तो निन्यानवे पॉइंट में नौ प्रतिशत चांदी राजस्थान में ही होती है। जिप्सम है, लगभग चौरानवे प्रतिशत राजस्थान में होती है। बात करें अपन रॉक फॉस्फेट की, लगभग पिछहत्तर प्रतिशत राजस्थान में होता है। कैल्साइट है, बाल क्ले है, गिया पत्थर है, तांबा के उत्पादन में राज्य अग्रणी। अग्रणी वाला नहीं, आपको इतना याद रखना है कि अपने राजस्थान का एकाधिकार है, ये सिलिसियस के अंदर है, सेलेनाइट में है, वोलेस्टोनाइट में, जस्पर में है, सीसा जस्ता में, इनमें राजस्थान का देश में क्या है, एकाधिकार है। अब देखिएगा मित्रों, नेक्स्ट बात आपकी आएगी कि ये तो एकाधिकार की बात है, खनिजों की उपलब्धता और उत्पादन में राजस्थान का अरावली पर्वतमाला क्षेत्र है, ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण क्षेत्र है। अब यहां बात आई रही है तो अपन कर ही लेते हैं। ये कह रहे खनिजों की उपलब्धता एवं उत्पादन में राजस्थान का अरावली पर्वतमाला क्षेत्र महत्वपूर्ण है और इसीलिए राजस्थान को साथियों क्या कहा जाता है? राजस्थान को कहा जाता है खनिजों का अजायब घर। क्या कहते हैं राजस्थान को? खनिजों का अजायब घर कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि यहां पर खनिजों की विविधता है, यहां पर खनिजों की डाइवर्सिटी है, विविधता है। यानी यहां आपको सोना, चांदी, सीसा, जस्ता, टंगस्टन, मैंगनीज, वोलेस्टोनाइट, पता नहीं कितने प्रकार के खनिज मिल जाएंगे। इसलिए राजस्थान को क्या कहते हैं? खनिजों का अजायब घर कहते हैं। गुरुजी ये तो विविधता के कारण कहलाता है, बिल्कुल विविधता के कारण कहलाता है, लेकिन अगर मैं बात करूं कि राजस्थान का देश में, राजस्थान का देश में स्थान कौन सा आता है खनिजों में, तो मित्रों याद रखेंगे दूसरा। गुरुजी फिर पहला किसका आता है? तो साथियों याद रखेंगे पहले नंबर पे आता है झारखंड। और झारखंड को कहा जाता है खनिजों का भंडार घर, जबकि अपने राजस्थान को कहा जाता है खनिजों का अजायब घर। राजस्थान को क्या कहते हैं? खनिजों का अजायब घर कहते हैं। नंबर एक पे कौन आता है? तो मित्रों गौर करेंगे, नंबर एक पे जो आता है पूरे देश में वो आता है झारखंड। नंबर एक पे कौन आता है? झारखंड आता है। जबकि नंबर दो पे कौन आता है? तो यहां याद रखिएगा आप, नंबर दो पे अपना राजस्थान आता है। पूरे देश में, पूरे देश में नंबर एक पे झारखंड है और नंबर दो पे कौन आपका और अपना राजस्थान है। चलो गुरुजी ये बात तो होगी ठीक, अब और भी आगे कुछ बात है क्या? बिल्कुल बातें हैं, देख लेते हैं कौन कौन सी। अब आगे बात आती है कि अपने खनिजों की बात कर ही रहे हैं, राजस्थान में, राजस्थान में कुल कितने खनिजों का वर्तमान में दोहन हो रहा है? यानी याद रखें सत्तावन खनिजों का। कितने खनिजों का? सत्तावन खनिजों का उत्पादन है ये राजस्थान में हो रहा है। पहले राजस्थान में सड़सठ प्रकार के मुख्य खनिज हुआ करते थे, उसके बाद इक्यासी या बयासी प्रकार के खनिज हैं उनकी प्राप्ति राजस्थान में हो रही है और इनमें से सत्तावन खनिजों का उत्पादन है वो राजस्थान के अंदर होता है। कितने खनिजों का उत्पादन राजस्थान में होता है? तो याद रखेंगे मित्रों, सत्तावन खनिजों का उत्पादन है वो राजस्थान के अंदर होता है। अगली बात आती है कि राजस्थान में इन खनिजों का उत्पादन होता है, लेकिन इनके लिए क्या कोई संस्था भी कार्यरत है क्या? खनिजों का उत्पादन हो इसके लिए क्या कोई संस्था राजस्थान में कार्यरत है क्या? तो मित्रों गौर करेंगे, राजस्थान में एक संस्था आती है R S M M L, यानी Rajasthan state mines and minerals limited है। इसकी स्थापना कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के प्रावधानों के तहत कब की जाती है? तो याद रखेंगे 30 अक्टूबर उन्नीस सौ चौहत्तर को इसकी स्थापना की जाती है। क्यों की जाती है? खनिजों का वैज्ञानिक रूप से अन्वेषण हो सके, उत्खनन हो सके, इसलिए इसकी की जाती है। मुख्यालय इसका उदयपुर के अंदर, पंजीकृत कार्यालय कहां पे? जयपुर। चलो ठीक। उसके बाद एक नई संस्था और खोली जाती है साथियों, जिसका नाम था R S M D C, Rajasthan state mines development corporation. ये उन्नीस सौ उनासी में स्थापित की जाती, ये चौहत्तर में, ये उनासी में। और उसके बाद में 2003 में इन दोनों को एक कर दिया जाता है, यानी याद रखेंगे 2003 में एक करके और एक जो नाम रखा जाता है वो रखा जाता है R S M M L, यानी Rajasthan state mines and minerals limited है, इसमें विलय कर दिया जाता है आर एस एम डी सी का कब? 2003 में, 20 फरवरी 2003 को विलय कर दिया जाता है। उसके बाद राजस्थान में एक और संस्था है हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड भी चल रही है उन्नीस सौ सड़सठ से।
वो आपका स्पेशल तांबा उत्खनन के लिए है। ये बातें आपको याद रखनी है। तो राजस्थान में संस्था कौन सी मित्रों याद रखेंगे, R S M M L, स्थापना चौहत्तर में हुई थी। R S M D C की स्थापना उन्नीस सौ उनासी में, दो हज़ार तीन में R S M D C को इस R S M M L में शामिल कर लिया जाता है। ये बातें थी कुछ महत्वपूर्ण। अब अपन खनिजों को लेके चलेंगे, कौन से खनिज में कौन सा क्षेत्र है वो अग्रणी है, आदि आदि बातें अपन करते हुए चलते हैं। देखिएगा, बने रहिए, क्लास को शेयर जरूर कर दीजिए, आप शेयर करने में कंजूसी नहीं। हाँ जी, तो ये तो अपन ने कुछ चीजों की चर्चा की यहाँ पे। हाँ ये देख लीजिएगा, राजस्थान में क्या करें भाई साहब ये कि सीसा जस्ता राजस्थान में उत्पादित होता है, इसके उप उत्पाद के रूप में चांदी कैडमियम प्राप्त होता है। देबारी में जस्ता शोधक संयंत्र, चंदेरिया में सीसा जस्ता शोधक संयंत्र आदि आदि है। अभी अपन डाटा की बात करके आए, इन डाटा में आपको दो डाटा और बता देता हूं मैं, याद कर लीजिएगा। देश का, देश का 22% खनिज ये कहां पे होता है भाई साहब? राजस्थान में होता है। और दूसरा डाटा महत्वपूर्ण आपको बता दूं कि जीडीपी में, जीडीपी में खनिजों की हिस्सेदारी कितनी है? 5% है। जीडीपी में खनिजों की हिस्सेदारी कितनी है? 5% है। देश के खनिज का कितना प्रतिशत? 22% खनिज कहां पे होता है? राजस्थान में होता है। अब बात करते हैं अपन सीसा जस्ता की। सीसा जस्ता है ये मुख्य रूप से कहां पे होता है? सीसा जस्ता इन दोनों को कह सकते हैं जुड़वा खनिज। प्रश्न आ सकता है मित्रों सीधा सीधा कि कौन से खनिज ऐसे हैं जिनको जुड़वा खनिज कहा जाता है? सीसा जस्ता को जुड़वा क्यों कहते हैं? जुड़वा इसलिए कहते हैं क्योंकि ये एक साथ पाए जाते हैं। उसके बाद इनके एस्क कौन से हैं? तो याद रखेंगे सीसे का एस्क जो होता है वो होता है गैलेना। सीसे का एस्क कौन सा है? गैलेना। जबकि जस्ते के एस्क में याद रखेंगे कैलेपिन है, विलेमाइट है, जिंकाइट है और हेमीमोरफाइट है। यानी याद रखेंगे जिंकाइट किसका है? जिंकाइट जस्ते का है, वैसे याद रहेगा जिंकाइट है, ये इसका महत्वपूर्ण एस्क आता है। अगली बात ये होता कहां पे? इसके उत्पादन में मित्रों एक स्पेशल याद रखेंगे उदयपुर है, वो इसके उत्पादन के अंदर अग्रणी है। किसके उत्पादन में? सीसा जस्ता के उत्पादन में अग्रणी। इसके उप उत्पाद के रूप में, इसके अपन कहें सह उत्पाद के रूप में और आते हैं सल्फ्यूरिक एसिड है, कैडमियम है और कोबाल्ट है। सल्फ्यूरिक एसिड, कैडमियम और कोबाल्ट। अब अपन सीसा जस्ता राजस्थान में होता क्या है एक बार स्पीडली इसको देख लेते हैं। ये मान लीजिए मैं आपको यहां इस प्रकार से एक मैप बना देता हूं कि राजस्थान में सीसा जस्ता कहां कहां होता है। आप लिख लीजिएगा, मैं यहां लिखूंगा नहीं, बताते चलूंगा। गुढ़ा किशोरी दास कहां पे है? अलवर में सीसा जस्ता होता है। चौथ का बरवड़ा कहां पे है? तो याद रखेंगे सवाई माधोपुर में सीसा जस्ता होता है। रामपुरा आगूचा गुलाबपुरा ये कहां पे? भीलवाड़ा में सीसा जस्ता होता है। उसके बाद में प्रश्न आएगा जावर क्षेत्र कहां पे? जावर क्षेत्र उदयपुर में सीसा जस्ता होता है। जावर में स्पेशल, जावर में मगरा क्षेत्र में मोचिया मगरा, बरोड़ मगरा सीसा जस्ता के लिए, जबकि राजसमंद में राजपुर दरीबा सीसा जस्ता के लिए जाना जाता है। जबकि बात करें मित्रों घुंघराव मांडो ये डूंगरपुर में सीसा जस्ता के लिए जाना जाता है। बार डालिया बांसवाड़ा में सीसा जस्ता के लिए जाना जाता है। एक नंबर पे बताइएगा जावर क्षेत्र कहां पे जी? उदयपुर में। और जावर क्षेत्र किसके लिए जाना जाता है? सीसा जस्ता के लिए जाना जाता है। और इसी जावर क्षेत्र के पास में राजपुर दरीबा क्षेत्र याद रखेंगे, ये कहां पे? राजसमंद में। रामपुरा आगूचा गुलाबपुरा ये कहां पे? ये आपका भीलवाड़ा के अंदर है। अन्य क्षेत्रों में आपको बता दिया चौथ का बरवड़ा कहां पे, सवाई माधोपुर में, गुढ़ा किशोरदास कहां पे, अलवर के अंदर। किसके लिए जाने जाते हैं? सीसा जस्ता के लिए। महत्वपूर्ण कौन सा याद रखना है? उदयपुर। महत्वपूर्ण कौन सा याद रखना आपको? उदयपुर। चलें आगे चलते हैं। अब मित्रों दूसरे नंबर पे बात आती है तांबे की। तांबा सबसे ज्यादा कहां होता है? झुंझुनू खेतड़ी में होता है, अलवर में भी होता है, सीकर में भी होता है। विद्युत तार उपकरण और बर्तन बनाने के काम में आता है, अच्छी बात है। तांबा जो है ये सबसे ज्यादा कहां हो रहा है? तो साथियों याद रखेंगे तांबा सबसे ज्यादा होता है अपने झुंझुनू में। तांबा सबसे ज्यादा कहां होता है? झुंझुनू में होता है। इसीलिए झुंझुनू के खेतड़ी को क्या कहा जाता है? ताम्र नगरी कहा जाता है। झुंझुनू के खेतड़ी को क्या कहते हैं भाई साहब? तो याद रखेंगे झुंझुनू के खेतड़ी को कहते हैं ताम्र नगरी। और तांबे का शोधन करने के लिए खेतड़ी में क्या बनाया गया है? हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड की स्थापना की गई। राज्य में देश का जो तांबा है ना, उसमें अग्रणी है, लगभग 30-35% तांबा वो कहां पे होता है? अपने राजस्थान के अंदर उत्पादन होता है। अब बात करते हैं कि अपने राजस्थान में तांबा जो है ये होता कहां कहां पे है। एक बार के लिए अपन मैप बना के थोड़ा सा मैं सिर्फ रिपीट करूंगा, इनको लिखेंगे आप आराम से तसल्ली से, धीरे धीरे कर लूंगा, इतना कर सकता हूं मैं। तांबा खेतड़ी सिंघाना क्षेत्र, कौन सा क्षेत्र? खेतड़ी सिंघाना। चलो लिख भी दूं क्या, ये तांबे वाला तो महत्वपूर्ण है। खेतड़ी सिंघाना क्षेत्र याद रखेंगे। यहां कौन कौन से? यहां बरखेरा की खान है, यहां कोल्हन की खान है, यहां मंधान की खान है, यहां पपुरना है। अब लोकल होंगे वो जानते भी हैं झुंझुनू के पपुरना कहां पे। यहां पे अखवाली है, अखवाली कहां पे है? आपका खेतड़ी क्षेत्र में ही है। यहां पे बबाई नाम का क्षेत्र है, यहां पे सत्य कुई नाम का क्षेत्र है, यहां पे चांदमारी, ये तो स्पेशल प्रश्न याद रखना है, चांदमारी ताम्र प्रोजेक्ट कहां पे, तो याद रखेंगे चांदमारी ताम्र प्रोजेक्ट आपका झुंझुनू में। चांदमारी ताम्र प्रोजेक्ट कहां पे? झुंझुनू में। याद रखें बरखेरा, कोलियान, मंदान, पपुरना, अखवाली, बबाई, खेतड़ी, सतकुई, चांदमारी, ये कहां के क्षेत्र हैं? ये खेतड़ी के क्षेत्र हैं। किसके लिए? तांबे के लिए जाने जाते हैं। और इस पूरी पेटी को कहते हैं खेतड़ी सिंघाना पेटी का। कौन सी पेटी का? खेतड़ी सिंघाना पेटी का। उसके बाद में नीमका थाना पेटी का कहां पे? नीमका थाना सीकर के अंदर। नीमका थाना कहां पे? सीकर में। नीमका थाना में भी बन्नो वाली ढानी, मीरा का नांगल, नाथा का नांगल, ये।
खोदरीबा कहां पे? प्रश्न आ सकता है मित्रों कि खोदरीबा जो जाना जाता है किस काम के लिए? खोदरीबा जाना जाता है किसके लिए? तांबे के लिए। है कहां पे? यह है आपका अलवर के अंदर। अलवर का खोदरीबा किसके लिए जाना जाता है? तांबे के लिए जाना जाता है। एक आता है रेल मगरा दरीबा उदयपुर में, यह भी तांबे के लिए, लेकिन स्पेशल याद रखेंगे अलवर का खोदरीबा। अलवर का कौन सा? खोदरीबा क्षेत्र तांबे के लिए जाना जाता है। गुरुजी और और भी बताता हूं, एक आता है पूर्व बनेड़ा। पूर्व बनेड़ा है कहां पे? तो साथियों गौर करना, पूर्व बनेड़ा भीलवाड़ा में, यह भी किसके लिए जाना जाता है? तांबे के लिए जाना जाता है। उसके बाद में गुरुजी और भी है क्या? बिल्कुल है। रेल मगरा कहां पे? चित्तौड़ के अंदर है। अकोला कहां पे है? चित्तौड़ के अंदर है। फिर प्रश्न बनेगा बसंतगढ़ अंजारी सिरोही में, अंबाजी की पाली सिरोही में, देलवाड़ा, केरावाली, अंजनी सलूंबर। अंजनी सलूंबर जो तांबे के लिए जाना जाता है ये कहां पे? उदयपुर के अंदर। अंजनी सलूंबर तांबे के लिए जाना जाता है कहां पे? उदयपुर के अंदर। महत्वपूर्ण बात आपको याद रखनी है, ठीक है। अंबाजी की पाली कहां पे बताई थी? सिरोही में बताई थी। अंजनी सलूंबर कहां पे? उदयपुर में। चलो एक बार मेरे साथ रिपीट करो, याद होंगे और इनको याद करना ही। तांबा कहां पे होता है जी? तांबा झुंझुनू में। झुंझुनू में कौन सी पेटिका में? खेतड़ी सिंगाना, झुंझुनू, नीम का थाना, सीकर, खोदरीबा कहां पे? अलवर। उसके बाद पूर्व बनेड़ा भीलवाड़ा में, और अंजनी सलूम्बर उदयपुर के अंदर, बसंतगढ़ अंजारी सिरोही में। बसंतगढ़ अंजारी कहां पे? सिरोही में। बसंतगढ़ अंजारी कहां पे? सिरोही के अंदर। कोलियान, मंदान, ये खाने कहां पे हैं? ये खाने प्रसिद्ध खाने जो आपका खेतड़ी में, और कोलियान की खान से कई बार प्रश्न आ चुका है। अब चलें आगे, अब बात करते हैं साथियों लोहे की। लोहा गुरुजी कहां कहां होगा? पहली बात तो साथियों ध्यान दें, लोहे के एस्क से प्रश्न आ सकता है। चार एस्क होते हैं, एक होता है मैग्नेटाइट, नंबर दो पे इसका एस्क होता है हेमेटाइट, हेमेटाइट, नंबर तीन पे इसका एस्क है लिमोनाइट, नंबर चार पे इसका एस्क है सीडेराइट। ये चारों एस्क किसके हैं? लोहे के। कौन कौन से हैं? Magnetite, haematite, limonite, siderite. Magnetite, haematite, limonite, siderite किसके एस्क हैं? लोहे के एस्क हैं। कौन कौन से? Magnetite, haematite, limonite, siderite. Magnetite, haematite, limonite, siderite. इनमें जो सबसे ज्यादा सुलभ है, यानी सबसे ज्यादा भारत में बात कर लें, राजस्थान में बात कर लें, वो कौन सा होता है? हेमेटाइट ही होता है। कौन सा? हेमेटाइट। अब लोहे का उत्पादन कहां होता है उसकी भी बात कर लेते हैं साथियों, गौर करेंगे। लोहे का उत्पादन मुख्य रूप से कहां पे होता है? जयपुर में। जयपुर के अंदर कौन सा क्षेत्र है? तो याद रखेंगे मोरिजा बानोला। जयपुर में कौन सा? मोरिजा बानोला। ये किसके लिए जाना जाता है? ये आपका लोहे के लिए जाना जाता है। गुरुजी मोरिजा बानोला में कौन सा है? टोडा, चीपलाटा, थाईबनिया, काबास, बागवास, तातिरी। याद करो, सागे सागे बोलो। टोडा, चीपलाटा, टोडा चिपलाटा थाईबानिया, टोडा चिपलाटा थाईबानिया, काबास बागवास तातेरी। एक बार लो लगा दो, देखा कंडक्टर लगाया करे अभी यहाँ। काबास बागवास तातेरी, टोडा चिपलाटा थाई बनिया, काबास बागवास तातेरी, टोडा चिपलाटा थाई बनिया, काबास बागवास तातेरी, टोडा चिपलाटा थाई बानिया, काबास बागवास तातेरी। फटाफट शेयर कर दो, शेयर करवा में कंजूसी को नहीं करनी है। टोडा चिपलाटा थाई बनिया, काबास बागवास तातेरी कहां पे है? जयपुर में। मुख्य क्षेत्र पूछा जाए तो याद रखेंगे मोरीजा बानोला। कहां का है? जयपुर का। अब जयपुर के पास ही और बात कर लेते हैं। जयपुर के पास एक जिला आता है दौसा, और दौसा का क्षेत्र पूछा जा सकता है लोहे में नीमला रायसोला। दौसा में कौन सा है? नीमला रायसोला क्षेत्र किसके लिए जाना जाता है? यह भी लोहे के लिए ही जाना जाता है। बाकी नीमला रायसोला में बानगढ़, रतनपुरा, राजगढ़ आदि क्षेत्र हैं जो लोहे के लिए जाने जाते हैं, कोई खास बात है नहीं। उसके बाद गुरुजी सीकर, सीकर में वही याद रखेंगे, सीकर में नीमका थाना क्षेत्र जाना जाता है। उसके बाद गुरुजी झुंझुनू, झुंझुनू में डाबला सिंगाना पेटी, खेतड़ी सिंगाना किसके दिए, किसके लिए थी? तांबे के लिए। प्रश्न आ जाए डाबला सिंगाना किसके लिए? तो डाबला सिंगाना लोहे के लिए। डाबला सिंगाना किसके लिए? लोहे के लिए। जबकि बात करें अपन खेतड़ी सिंगाना किसके लिए था? खेतड़ी सिंगाना तांबे के लिए। किसके लिए? तांबे के लिए। उसके अलावा और भी है क्या? बिल्कुल और भी है, देख लेते हैं अपन और कौन कौन से हैं। इधर मैप बना के एक बार। अपने राजस्थान में जो दक्षिणी राजस्थान है, यहां पे नाथरा की पाल और थुरुंडेर है, लोहे के लिए उदयपुर में जाने जाते हैं। कमलपुरा लांपा कहां पे? बांसवाड़ा में, उदयपुर सॉरी बांसवाड़ा में लोहे के लिए। तलवारा खामरिया और लोहारिया कहां पे? डूंगरपुर में लोहे के लिए। डग पाद्रपाल कहां पे? झालावाड़ में, किसके लिए? लोहे के लिए। डग पाद्रपाल झालावाड़ में लोहे के लिए जानी जाती है। उसके बाद इंद्रगढ़ आपका बूंदी में लोहे के लिए जाना जाता है, सॉरी भीलवाड़ा में, इंद्रगढ़ बूंदी में भी, लोहारपुरा बूंदी के अंदर ये किसके लिए आपका? लोहे के लिए। उसके बाद में कुशलगढ़, राजगढ़, बिलता पूर्व अलवर में लोहे के लिए। उसके बाद बात करें अपन मोरीजा बानोला जयपुर में लोहे के लिए, नीमला रायसोला दौसा में लोहे के लिए, नीमका थाना सीकर में लोहे के लिए। बात करें अपन अपना झुंझुनू में डाबला सिंगाना लोहे के लिए। तो एक बार रिपीट कीजिएगा, डाबला सिंगाना झुंझुनू में, नीमका थाना सीकर में। बात करें मोरिजा बानोला जयपुर में, मोरिजा बानोला में याद रखेंगे टोडा चिपलाटा थाई बनिया काबास बागवास तातेरी। उसके बाद नीमला रायसोला कहां पे? दौसा में लोहे के लिए। और कुशलगढ़, राजगढ़, बिलता पुरवा ये कहां पे? अलवर में लोहे के लिए। गुरुजी खोदरीबा भी था अलवर में, बिल्कुल था, वो किसके लिए? तांबे के लिए था। गुरुजी गुडा किशोरीदास भी था, बिल्कुल था भाई साहब, याद तो सारे ही करने पड़ेंगे ना, वो सीसा जस्ता के लिए था। किसके लिए था? सीसा जस्ता के लिए। तो लोहे के आपको ये छोटे छोटे संयंत्र आपको बता दिए। अब लोहे के बाद में नेक्स्ट आता है साथियों कौन सा? चांदी। चांदी से प्रश्न बनेगा, चांदी कहां पे? उदयपुर के अंदर। चांदी सबसे ज्यादा राजस्थान में कहां होती है? तो याद रखेंगे उदयपुर में।
हाँ जी, तो सिल्वर कहां पे हो रहा है याद रखेंगे, सिल्वर अपने राजस्थान में सबसे ज्यादा हो रहा है उदयपुर में। उदयपुर में गुरुजी कौन सी खान है? याद रखेंगे जावर की खान है। चांदी का उत्पादन किस के समय से हुआ था? तो याद रखना आपको राणा लाखा के शासनकाल से, राणा लाखा के शासनकाल से अपने राजस्थान के अंदर चांदी का उत्पादन हो रहा है। राणा लाखा के समय से। विद्युत का जो सबसे उत्तम सुचालक होता है, विद्युत का सबसे उत्तम सुचालक कौन सा होता है? तो याद रखेंगे चांदी होता है। इसके एस्क कौन से हैं? अग्रेंटाइट है, पाइराजाइराइट है, स्टेरफ्लाइट है, हॉर्न सिल्वर है, ये इसके हैं। और इसका बात करें चांदी का शोधन एक बिहार के अंदर भी टुंडू टुंडू नाम की जगह वहां पे होता है। बस चांदी में इतनी बात जावर की खाने याद रखनी है, राणा लाखा। और विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक होता है कौन? चांदी। चांदी के बाद में साथियों आगे आता है जिप्सम। आगे किसकी बात करें अपन? जिप्सम की। जिप्सम कहां होता है देखते हैं अपन अभी। जिप्सम में याद रखेंगे बीकानेर है, यहां भी, नागौर में भी, गंगानगर में भी, बाड़मेर में भी, जैसलमेर में भी। प्लास्टर ऑफ पेरिस के रूप में किसे काम में लिया जाता है? जिप्सम को काम में लिया जाता है। अब जिप्सम के कुछ एक नाम है नए नए, यहां मैं लिख देता हूं। जैसे मान लो प्रश्न आ जाए, हर सौंठ किसे कहते हैं? हर सौंठ जिप्सम को कहते हैं। खड़िया किसे कहते हैं? खड़िया किसे कहते हैं? जिप्सम को कहते हैं। सेलेनाइट किसे कहते हैं? सेलेनाइट किसे कहते हैं? जिप्सम को कहते हैं। सेलेनाइट भी किसे कहते हैं? जिप्सम को कहते हैं। गोदंती किसे कहते हैं? तो भी याद रखेंगे जिप्सम को कहते हैं। जिप्सम एक क्षारीय भूमि के उपचार के लिए काम में ली जाती है, प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने में काम में ली जाती है। अब देखिएगा जिप्सम होता कहां कहां है ये अपन देख लेते हैं। देखिएगा बीकानेर के अंदर आपसे पूछा जाए, एक याद रखना है जामसर की खान। कौन सी खान? जामसर की खान किसके लिए जानी जाती है? जिप्सम के लिए। है कहां पे? बीकानेर के अंदर सबसे बड़ी खान है। इसके अलावा बिशरासर बीकानेर में भी होता है। अब नागौर में कौन से क्षेत्र है साथियों याद रखेंगे, नागौर वाली पेटिका में एक क्षेत्र आता है गोठ मंगलोद। गोठ मंगलोद, गोठ मंगलोद, गोठ सौंठ, गोंठ सौंठ याद रखेंगे। हर सौंठ कहां होती है गोंठ में? हर सौंठ कहां होती है गोंठ में? गोठ मंगलोद है। इसके अलावा भादवासी है, इसके अलावा जोधियासी है, खेरात है, मधाना है, दाकोरिया है, मालगू है, बडान है। को नहीं याद करना, अपने को इतना याद रखना है कि गोठ मंगलोद में क्या होता है? जिप्सम होता है। इसके अलावा और जिले, और जिले बाड़मेर से भी प्रश्न आ सकता है। बाड़मेर में पेटी में प्रश्न आएगा, बाड़मेर में काबास है, यहां पे भी आपका क्या होता है? जिप्सम होता है। इसके अलावा कुरला में भी जिप्सम होता है। गुरुजी ऐसे प्रश्न आएंगे क्या? बिल्कुल आएंगे भाई साहब, टॉपिक छोड़ना ही नहीं है। महंगो रोवे एक बार और सस्तो रोवे बार बार। अच्छे ढंग से एक बार ही पढ़ के छुटाओ ना पीछा, छुटाओ ना पीछा। पीर की ढाणी कहां पे है? ये भी बाड़मेर के अंदर है। उत्तरलाई कहां पे है? ये भी बाड़मेर के अंदर जिप्सम के लिए जाना जाता है। छित्र का पहाड़ कहां पे? ये भी बाड़मेर में किसके लिए जाना जाता है? जिप्सम के लिए।
प्रश्न कहां से आ सकता है गुरुजी? प्रश्न आ सकता है कावास, कुरला, श्योकर, पीर की ढाणी। आ पीर की ढाणी दिन गाल सके था बाड़मेर में की वास्ते जिप्सम। इसके अलावा गुरुजी जैसलमेर में भी है क्या? बिल्कुल, जैसलमेर में जो आपका मोहनगढ़ क्षेत्र है, जैसलमेर में मोहनगढ़ क्षेत्र है, हमीर वाली ढानी है, हमीर वाली ढानी है, लाखा क्षेत्र है, लाखा के साथ लखरोर क्षेत्र है, यहां पे मित्रों क्या होता है, यहां पे आपका क्या जिप्सम पाया जाता है। गुरुजी इसके अलावा जोधपुर के अंदर भी आपका फालसुंद क्षेत्र, खुटानी क्षेत्र है, पाली के अंदर खुटानी है, जोधपुर में फालसुंद, यहां भी जिप्सम पाया जाता है। चलें आगे चलते हैं। तो जिप्सम में याद रखेंगे बीकानेर की जामसर की खान, नागौर का गोठ मंगलोद स्पेशल। अब साथियों बात करते हैं किसकी, रॉक फॉस्फेट की। रॉक फॉस्फेट से क्या-क्या प्रश्न बन सकता है? रॉक फॉस्फेट में आपको याद रखना है, इसे लवणीय भूमि में अपन लोग प्रयुक्त कर सकते हैं। किसको? रॉक फॉस्फेट को। किसमें प्रयुक्त कर सकते हैं? लवणीय भूमि के अंदर रॉक फॉस्फेट को अपन प्रयुक्त कर सकते हैं। अगली बात यह आएगी कि रॉक फॉस्फेट जो है इसमें क्या-क्या विशेष प्रश्न बनेंगे, इसकी खाने कहां कहां पे हैं। चलो देख लेते हैं, अपन एक छोटा सा मैप बना लेते हैं। दक्षिणी राजस्थान में है तो अपन इसको इस प्रकार से बना लें। ये देखिएगा, सबसे महत्वपूर्ण बात उदयपुर। उदयपुर में गुरुजी कौन कौन से क्षेत्र हैं देख लीजिएगा। उदयपुर के अंदर एक झामर कोटड़ा, प्रश्न आएगा कि झामर कोटड़ा की खान किसके लिए जानी जाती है? ये रॉक फॉस्फेट। और इस खान को सर्वश्रेष्ठ खदान का पुरस्कार भी मिला था झामर कोटड़ा इसके लिए। इसके अलावा डाफण कोटड़ा है, ये किसके लिए? ये भी रॉक फॉस्फेट के लिए। इसके अलावा माटून क्षेत्र है, ये भी किसके लिए? रॉक फॉस्फेट के लिए। इसके अलावा आपका कारबेरिया क्षेत्र, ये भी किसके लिए? ये भी आपका रॉक फॉस्फेट के लिए। लेकिन जो बार बार रिपीट होता है जो प्रश्न, वो है झामर कोटड़ा की खान किसके लिए? Rock phosphate. रॉक है तो झामर है, रॉक है तो झामर है, झामर है तो रॉक है, झामर है तो रॉक है, रॉक है तो झामर है। बांसवाड़ा में गुरुजी कौन सो है? मोटे यार सुनो, बांसवाड़ा में सलोपत, सलोपत नाम का क्षेत्र कहां पे? बांसवाड़ा में। सलोपत कहां पे? बांसवाड़ा में। किसके लिए जाना जाता है? रॉक फॉस्फेट के लिए। सलोपत है कहां पे? बांसवाड़ा में। किसके लिए? रॉक फॉस्फेट के लिए। गुरुजी जैसलमेर में भी एक स्थान है, बिल्कुल है, बिरमानिया। बिरमानिया क्षेत्र कहां पे है? जैसलमेर में। यह भी किसके लिए जाना जाता है? रॉक फॉस्फेट के लिए। अचरोल कहां पे है? अचरोल जयपुर में। यह भी किसके लिए जाना जाता है? रॉक फॉस्फेट के लिए। कंवरपुरा कहां पे? कंवरपुरा सीकर में। कंवरपुरा कहां पे? सीकर में। यह भी किसके लिए? रॉक फॉस्फेट के लिए। अडूका अडवाणी कहां पे? ये अलवर में। ये भी किसके लिए? रॉक फॉस्फेट के लिए। गुरुजी महत्वपूर्ण, सबसे महत्वपूर्ण कौन सा है? तो मित्रों याद रखेंगे, इनमें सबसे ज्यादा जो महत्वपूर्ण है, जहां से प्रश्न बनने के चांसेज हैं, देश का सर्वाधिक रॉक फॉस्फेट का उत्पादन कहां से होता है? तो याद रखिएगा झामर कोटड़ा की खान से होता है। कहां से? झामर कोटड़ा की खान से रॉक फॉस्फेट का उत्पादन होता है। अब आगे बात करते हैं अपन किसकी? अभ्रक की।
गुरुजी अभ्रक के लिए कौन जाना जाता है? साथियों अभ्रक के लिए भीलवाड़ा, और इसीलिए भीलवाड़ा को क्या कहा जाता है? भीलवाड़ा को अभ्रक नगरी भी कहा जाता है। सीधा सीधा प्रश्न आएगा कि भीलवाड़ा को अभ्रक नगरी क्यों कहते हैं? भीलवाड़ा को अभ्रक नगरी इसलिए कहते हैं, अभ्रक का सबसे ज्यादा उत्पादन यहीं पे होता है। जबकि वस्त्र नगरी क्यों कहते हैं? वस्त्र नगरी इसलिए कहते हैं क्योंकि यहां पर वस्त्र भी बनते हैं। राजस्थान में सूती वस्त्र है, ये महत्वपूर्ण रूप से भीलवाड़ा में बनते हैं, इसलिए भीलवाड़ा को वस्त्र नगरी भी कहा जाता है। गुरुजी भीलवाड़ा का क्षेत्र आजिया के आजिया मोटियार क्यों को नहीं आजिया? आई जा जी कर ले जाना तो आई सके। कौन कौन से मैं रिपीट कर रहा हूं, पहले के लिखे हुए होंगे कुछ स्टूडेंट के पास, क्योंकि पहले भी खनिजों की क्लास हो चुकी है, ये अपन कक्षा -7 पढ़ रहे हैं इसलिए रिपीट करना जरूरी है। दांता, बुणास, टुंका, बनेड़ी, फेलिया, सिंदरिया, चापदी, रतनगावा, बानकिया, बंजारी, गोरखन, बेमानी, कोचरियो, गोकुलपुरो, ये क्या का क्षेत्र है? ये क्षेत्र है भीलवाड़ा का। गुरुजी फिर एक आधो बता दो, नहीं एक आधो बता दूं तो देखो प्रश्न आसका दांता बुणास, दांता बुणास किसके लिए जाना जाता है? ये आपका अभ्रक के लिए। बाकी दांता बुणास है, टूंका बनेड़ी है, फेलिया सिंदरिया है, चापदी रतनगाबा, बानकिया बंजारी, गोरखन बेमानी, काचरिया गोकुलपुरा, कांगणी लाविया, नटकी खेड़ी, पैरों को नहीं कता कता के। किसके लिए? अभ्रक के लिए। अब दूसरी बात गुरुजी, अभ्रक का एक चूरा होता है, इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं माइकेनाइट। क्या कहते हैं? माइकेनाइट। गुरुजी अभ्रक सफेद सफेद भी होती है, क्या होती है? सफेद अभ्रक को कहते हैं रूबी अभ्रक, रूबी। जबकि गुलाबी जो अभ्रक होती है मित्रों, इसे कहते हैं बायोटाइट। गुलाबी अभ्रक को क्या कहते हैं? गुलाबी को कहते हैं बायोटाइट, जबकि सफेद अभ्रक को क्या कहते हैं? रूबी। गुलाबी अभ्रक को क्या कहते हैं? बायोटाइट। सफेद अभ्रक को क्या कहते हैं? रूबी। सफेद अभ्रक को क्या कहा जाएगा? रूबी। गुलाबी अभ्रक को क्या कहा जाएगा? बायोटाइट। सफेद बोलो क्या कहा जाएगा? रूबी। गुलाबी को क्या कहेंगे? बायोटाइट। गुलाबी अभ्रक को क्या कहते हैं? बायोटाइट। जबकि सफेद अभ्रक को क्या कहा जाता है मित्रों? सफेद अभ्रक को कहा जाता है रूबी। सफेद को क्या कहेंगे? रूबी। गुलाबी को क्या कहेंगे? बायोटाइट। और माइकेनाइट क्या इसका चूरा, इसका एस्क पूछ ले तो याद रखेंगे मस्कोनाइट है। ये क्या है? मस्कोनाइट। ये इसका एस्क है, किसका? अभ्रक का। किसका? अभ्रक का। अभ्रक इसके अलावा और कहीं भी होती है क्या? बिल्कुल होती है। उदयपुर के अंदर भी चंपा, गुडा, गालवा, दोला मेत्रा है। अजमेर में नसीराबाद, किशनगढ़, मंगलियावास है। जयपुर के अंदर आपका शंकरवाड़ा क्षेत्र है, लक्ष्मी की खान, मोती खान है, लेकिन कोई खास बात है नहीं, खास बात है नहीं। अब आता है वोलेस्टोनाइट। वोलेस्टोनाइट कहां पे होता है? वोलेस्टोनाइट सिरोही अजमेर, सिर्फ इतना ही याद रखना है। वोलेस्टोनाइट कहां पे होता है? सिरोही अजमेर में। सिरेमिक उद्योग, कागज उद्योग और रंग उद्योग के अंदर काम में आता है। कौन सा उद्योग भाई? वोलेस्टोनाइट। अब बात आती है वोलेस्टोनाइट के बाद में संगमरमर की। संगमरमर कहां होता है? देखिएगा, संगमरमर जिसे अपन मार्बल कहते हैं, कहां कहां होता है एक बार रिपीट कर लेते हैं।
संगमरमर जिसे अपन मार्बल कहते हैं, सीधा सीधा प्रश्न तो यही आ जाता कई बार कि ये कैसी चट्टान है, तो साथियों याद रखेंगे ये कायांतरित चट्टान है। कैसी चट्टान है? कायांतरित चट्टानें तीन प्रकार की होती हैं, आग्नेय, अवसादी, कायांतरित। संगमरमर कायांतरित चट्टान है। कौन सी चट्टान का ये रूप बदल बदला हुआ है? तो चूना पत्थर से क्या बनता है मित्रों? चूना पत्थर से संगमरमर बनता है। किससे बनता है संगमरमर? चूना पत्थर से क्या बनता है? संगमरमर। चलो ठीक बात है, ये तो मान ली मैंने। लेकिन दूसरी बात है कि संगमरमर की मंडी कहां पे? साथियों गौर करेंगे, संगमरमर की जो मंडी है ये किशनगढ़ में है। संगमरमर की मंडी कहां पे है? किशनगढ़ के अंदर। उसके बाद प्रश्न बनेगा कि गुरुजी सफेद संगमरमर कहां का है? साथियों गौर करना, सफेद जो संगमरमर है ये मकराना का है। सफेद संगमरमर कहां का है? मकराना का। गुरुजी काला संगमरमर कहां का है? काली काली भैंस हुआ नहीं तो याद रखो, काला संगमरमर है ये भैंसलाना का। काला संगमरमर कहां का है? भैंसलाना का। गुरुजी भैंसलाना के अलावा आंधी नाम का क्षेत्र है जयपुर में, ये दोनों, भैंसलाना भी जयपुर में और आंधी भी कहां पे है? जयपुर के अंदर। उसके बाद प्रश्न आ जाए गुरुजी, गुरुजी गुलाबी संगमरमर कहां होता है? बिल्कुल बताएंगे गुलाबी कहां होता है। गुलाबी में आपको याद रखना है देवी माता और बाबरमाल क्षेत्र, देवी माता और बाबरमाल, देवी माता बाबरमाल दोनों ही क्षेत्र कहां पे है मित्रों? उदयपुर में। और यहां जो संगमरमर होता है वो कौन सा होता है? गुलाबी होता है। गुरुजी गुलाबी के बाद में प्रश्न आ जाए कि लाल संगमरमर कहां होता है, तो साथियों गौर करेंगे, लाल संगमरमर धौलपुर में भी होता है और लाल संगमरमर करौली में भी होता है। लाल संगमरमर धौलपुर में भी होता है और करौली में भी। गुरुजी फिर प्रश्न आ जाए कि हरा संगमरमर कहां होता है, तो साथियों गौर करना, हरा संगमरमर उदयपुर के अंदर होता है, स्पेशल ऋषभ देव क्षेत्र में। कहां पे? ऋषभ देव। ये क्षेत्र आते हैं पेपर में, गुलाबी संगमरमर बाबर माल उदयपुर में, काला भैंसलाना के अंदर, सफेद मकराना के अंदर, गुलाबी देवी माता बाबर माल में, लाल धौलपुर के अंदर। फिर प्रश्न बनेगा गुरुजी हरा काला संगमरमर, यानी मिक्स में हरा और काला संगमरमर, हरा और कैसा काला संगमरमर, ये कहां पे होता है? तो मित्रों गौर करेंगे, हरा काला संगमरमर डूंगरपुर और कोटा में होता है। कहां पे? डूंगरपुर और कोटा में। गुरुजी सतरंगा संगमरमर कहां पे होता है? सतरंगा संगमरमर कहां पे होता है? तो मित्रों याद रखेंगे, सतरंगा जो संगमरमर है ये खादरा पाली में। जबकि बात करें पीला संगमरमर कहां होता है? जैसलमेर। पीला संगमरमर कहां पे? जैसलमेर। ये तो संगमरमर के अलग अलग मैंने आपको कलर बताए। अब फिर प्रश्न बनाऊंगा कि संगमरमर की, संगमरमर की जो फर्स्ट खान थी ये राजस्थान में कहां पे थी? तो मित्रों गौर करेंगे, संगमरमर की फर्स्ट खान आर के मार्बल कहां पे है? आर के मार्बल, तो याद रखिएगा आर के मार्बल राजसमंद में। कहां पे? राजसमंद में। सर्वाधिक उत्पादन भी कहां पे होता है? राजसमंद में होता है। ये कैसी चट्टान बताई अभी मैंने? संगमरमर कायांतरित चट्टान।
संगमरमर जैसलमेर के अंदर है, वो जुरेसिक काल का है। जैसलमेर का संगमरमर कौन से काल का है? जुरेसिक का। और बाकी सारा संगमरमर है वो प्री कैम्ब्रियन काल का है। कौन से काल का? प्री कैम्ब्रियन काल का, आपको याद रखना है। फिर प्रश्न बनेगा कि मार्बल के लिए राजस्थान सरकार ने नीति कब घोषित की? उन्नीस सौ चौरानवे में। और संशोधित नीति कब आई? तो दो हज़ार दो में। संशोधित कब आई? दो हज़ार दो में। ये संगमरमर के अलग अलग प्रकार मैंने आपको बताए। संगमरमर की मूर्तियां कहां बनती हैं? जयपुर में। लहरदार संगमरमर कहां पे? राजसमंद में। बदामी कहां पे? जोधपुर में। अब बात आती है संगमरमर के बाद में, इससे मिलता जुलता अपन कर लेते हैं ग्रेनाइट। ग्रेनाइट कैसी चट्टान है? तो याद रखेंगे मित्रों, ग्रेनाइट आग्नेय चट्टान है। ग्रेनाइट कैसी चट्टान है? यह आग्नेय चट्टान है। कैसी? आग्नेय। ग्रेनाइट सिटी किसे कहते हैं? तो याद रखेंगे जालोर को कहते हैं। फिर प्रश्न बनेगा जैसलमेर में कैसा संगमरमर होता है? तो यहां पे पीला संगमरमर, सॉरी ग्रेनाइट, पीला ग्रेनाइट कहां होता है? जैसलमेर का पीथला गांव है। गुलाबी कहां पे होता है? तो याद रखेंगे जालोर के सिवाना क्षेत्र में होता है। हरा ग्रेनाइट कहां पे होता है? यह आपका डूंगरपुर में होता है। काला ग्रेनाइट कहां होता है? काला डेरा जयपुर में होता है। काला डेरा जयपुर में भवन निर्माण, मूर्ति निर्माण में काम में आता है। चूना पत्थर का सबसे महत्वपूर्ण उत्पादक राजस्थान। भारत में चूना पत्थर का एक बड़ा उत्पादक कौन है? तो मित्रों याद रखेंगे राजस्थान। राजस्थान, राजसमंद लिख दिया क्या मैंने? चूना पत्थर का महत्वपूर्ण उत्पादक कौन है? तो याद रखेंगे राजस्थान है। और राजस्थान में इसीलिए कौन सा उद्योग पनप रहा है? सीमेंट उद्योग। राजस्थान में इसीलिए कौन सा उद्योग पनप रहा है? सीमेंट उद्योग पनप रहा है, क्योंकि राजस्थान है वो किसके उत्पादन में प्रथम है? आपका प्रथम का नाम है, अग्रणी है चूना पत्थर में, क्योंकि सीमेंट के लिए कच्चा माल क्या चाहिए? चूना। च च च च चूना, च च च च चित्तौड़। चूना पत्थर सबसे ज्यादा कहां होता है? चित्तौड़ में। कहां पे होता है? चित्तौड़ के अंदर। ठीक है, चलें आगे चलते हैं। हाँ जी, चलें आगे चलते हैं। अब यहां पे कह रहा है राजस्थान में प्रमुख प्रमुख खनिजों का वितरण है, ये दिखा रहा है यहाँ पे इस मैप में, थोड़ा देख लें अगर आपको दिखाई दे रहा है तो। बाकी कोई वैसे खास बात है नहीं, अपन ने पढ़ लिया है, आ, ये ज्यादा कोई खास बात है नहीं मानचित्र में वैसे, लेकिन चलो मैं आपको यहाँ पे कुछ कुछ चीजें बता देता हूं। जैसे झुंझुनू में याद रखेंगे तांबा होता है, एक तो झुंझुनू में तांबा भी होता है और झुंझुनू में लोहा भी होता है। तांबा है ये किसके लिए? खेतड़ी वाले क्षेत्र में याद रखना है, खेतड़ी में तांबा, खेतड़ी सिंगाना ये पेटी का तांबे की, डाबला सिंगाना ये पेटी का लोहे की। अलवर में दो तीन नाम आएंगे। अलवर में खोदरीबा याद रखना है तांबे के लिए, खोदरीबा किसके लिए? तांबे के लिए जाना जाता है। जबकि गुढ़ा किशोरीदास किसके लिए? सीसा जस्ता के लिए। जबकि बात करें आपका राजगढ़ बिलता पूर्वा ये किसके लिए? ये जाने जाते हैं आपका लोहे के लिए। किसके लिए? लोहे के लिए। उसके बाद में भरतपुर वगैरह में तो खनिज है ही नहीं, बाकी दक्षिणी राजस्थान में खनिज है, ऐसे बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा एक एक को बताने में। अब बात करेंगे अपन कुछ एक और चीजों की, देखते हैं जो खनिज इसमें नहीं आए हैं उनके अपन चर्चा कर लेते हैं। इसके बाद ऊर्जा की बात आ गई, ऊर्जा संसाधन को तो कर ही लेंगे। अब यहां पर उन खनिजों की बात करेंगे जो इसमें नहीं आए और जो महत्वपूर्ण है, ठीक है, देखिएगा करते हैं।
अब देखिएगा मैग्नीज कहां पे होता है राजस्थान में, तो याद रखेंगे राजस्थान में जो मैग्नीज है वो बांसवाड़ा में होता है। राजस्थान में मैग्नीज कहां पे होता है? बांसवाड़ा में। बांसवाड़ा में क्षेत्र कौन से हैं? तो साथियों याद रखेंगे अपने बांसवाड़ा में जो क्षेत्र है वो है लीलवाणी, काला कुआ, घाटिया, कांसड़ा, बाकी बहुत सारे इटावा, सागवा, तिमामोरी, खेड़िया, काचड़, बोरिया, सानलकाई, गोइका, बीरीखूंटा, तलवाड़ा, नरडिया, सिवोनिया, मेरे तो याद हो रहा है मुख जुबानी। याद रखेंगे लीलवाणी, कालाकुआ, घाटिया, कांसला, ये चार याद रख लो बांसवाड़ा में। किसके लिए जाने जाते हैं? मैग्नीज के लिए। कौन कौन से? लीलवाणी, कालाकुआ, घाटिया, कांसला। लीलवाणी, कालाकुआ, घाटिया, कांसला। लीलवाणी, कालाकुआ, घाटिया, कांसला। टंगस्टन कहां होता है? टंगस्टन नागौर में होता है। इसका एस्क कौन सा होता है गुरुजी? वुल्फ्रेमाइट होता है। कौन सा? वुल्फ्रेमाइट। और ये जो है इसका गलनांक बिंदु काफी ज्यादा होता है, विद्युत बल्ब वगैरह में काम में आता है, कट्टर में काम में आता है। हीरे के बाद में सबसे कठोर अगर कोई धातु है तो वो कौन सी है? टंगस्टन है। कौन सी? टंगस्टन। टंगस्टन के उत्पादन में, टंगस्टन के उत्पादन में कौन सा जिला अग्रणी? नागौर। नागौर में याद रखेंगे रेव पहाड़ी, रावल पहाड़ी, डेगाना भाकरी। डेगाना भाकरी आ सकता है किसके लिए? ये टंगस्टन के लिए है। कहां पे? नागौर के अंदर। सिरोही के अंदर आबू रेवदर क्षेत्र, सिरोही में आबू रेवदर क्षेत्र किसके लिए? टंगस्टन के लिए। वालदा किसके लिए? टंगस्टन के लिए। बड़ा बेरा टंगस्टन के लिए। और पाली का नाना खराब भी किसके लिए जाना जाता है? टंगस्टन के लिए जाना जाता है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट कौन सा वो भी देखते हैं अपन। एक बार इसको आप नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं फटाफट से, फटाफट से ले लीजिए, फिर आगे चलते हैं अपन दूसरे की ओर, स्लाइड बना रखी, चलें आगे चलते हैं। फटाफट बताइए कि राजस्थान में फेल्सपार कहां होता है। सीधा सा प्रश्न है, राजस्थान में फेल्सपार कहां होता है? तो याद रखेंगे फेल्सपार होता है अजमेर में। फेलपास को भंडार कठे राजस्थान में अजमेर में, आरपीएससी कार्यालय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर के अंदर है, ठीक है, राजस्व मंडल अजमेर में। फेल्सपास, फेलपास कठे अजमेर में, अजमेर में मकरेरा। तांबड़ा को कहते हैं गार्नेट, इसे ही कहते हैं रक्तमणि, इसे कहते हैं फिरोजा, लालमणि, पारदर्शी खनिज, ये टोंक में होता है भाई साहब। टोंक में राजमहल, जनकपुरा, कुशलपुरा, गांवड़ी, राजमहल, जनकपुरा, कुशलपुरा, गांवड़ी टोंक में। अजमेर, अजमेर में सरवाड़ और खरखरी क्षेत्र, सरवाड़ और खरखरी क्षेत्र। एस्बेस्टोस कहां होता है? उदयपुर। उदयपुर के बाद में राजसमंद। राजसमंद में स्पेशल प्रश्न आ सकता है, तीखी गुड़ा। राजसमंद में स्पेशल तीखी गुड़ा किसके लिए? एस्बेस्टोस। फेलपास के भंडार कहां पे? अजमेर। अजमेर बोले तो मकरेरा क्षेत्र। तांबड़ा को गार्नेट कहते हैं, रक्तमणि कहते हैं, फिरोजा कहते हैं, लालमणि कहते हैं, पारदर्शी खनिज कहते हैं। टोंक में होता है, टोंक में राजमहल, जनकपुरा, कुशलपुरा, गांवड़ी, अजमेर में सरवाड़ा, खरखरी, एस्बेस्टोस उदयपुर में, राजसमंद में, राजसमंद में तीखी गुड़ा। इसके अलावा और भी है क्या? बिल्कुल है, देख लेते हैं अपन, इसका स्क्रीनशॉट लें आप फटाफट से। चलो कुछ चीजें और देख लेते हैं, फटाफट से बताते चलें। पाई पाई सीकर में, मैं बिल्कुल इनको इस हिसाब से बताऊंगा। पाई पाई सीकर में, पाई पाई सीकर में, पाई पाई सीकर में, यानी पाइराइट्स कहां पे? सीकर में। पाई पाई सीकर में, पाई पाई सीकर में, डोलो डोलो जयपुर में, डोलोमाइट जयपुर में, पाई पाई सीकर में, डोलोमाइट जयपुर में, डोलो डोलो जयपुर में, बेरा बेरा अलवर, रिपीट करो मेरे साथ साथ।
बेरा बेरा अलवर, बेरा बेरा अलवर, बेरा बेरा अलवर, बेरा बेरा अलवर, बेरा बेरा अलवर। बैठो बैठो बाड़मेर, बैठो बैठो बाड़मेर, बैठो बैठो बाड़मेर। बेंटोनाइट कहाँ पे? बाड़मेर के अंदर। बेंटोनाइट कहाँ पे? बाड़मेर। फ्लो फ्लो डूंगर, फ्लो फ्लो डूंगर, फ्लो फ्लो डूंगर, फ्लो फ्लो डूंगर। वोलेस्टोनाइट कहाँ पे? वोल से वोल से पाली, वोल से वोल से पाली, सिरोही, अजमेर सारे में, ठीक है। कैल्साइट कैसे कैसे सीकर, कैसे कैसे सीकर, कैल्साइट सीकर में, कैल्साइट सीकर में। पोटास की तो पूछो ही मत, पोटास के तो भंडार उत्तरी राजस्थान में मिले हैं भाई साहब। पोटास के भंडार उत्तरी राजस्थान में मिले हैं। श्री गंगानगर है, हनुमानगढ़ है आपका, बाड़मेर सॉरी बीकानेर है, चूरू है, नागौर है, इनके अंदर पोटास के भंडार खूब मिले अपने, ठीक है। तो याद रखेंगे, पाई पाई सीकर में, डोलो डोलो जयपुर में, बेरा बेरा अलवर में, बेंटो बेंटो बाड़मेर, फ्लो फ्लो डूंगरपुर, वोलेस्टोनाइट आपका पाली सिरोही अजमेर सब में, कैल्साइट सीकर में, पोटास गंगानगर हनुमानगढ़। क्वार्टर है एक अठे अजमेर में ज्यादा, अजमेर में फेलपास का भंडार तो क्वार्टर भी ज्यादा है, क्वार्टर यहीं पे। एक्वामेरिन टोंक के अंदर, एक्वामेरिन कहाँ पे? टोंक के अंदर है। मुल्तानी मिट्टी कहाँ पे? मुल्तानी मिट्टी याद रखेंगे बाड़मेर वाले क्षेत्र में, मुल्तानी मिट्टी बाड़मेर जिसे फुलस अर्थ कहते हैं, फुलस अर्थ ब्लीचिंग क्ले कहते हैं, ठीक है, बाड़मेर क्षेत्र के अंदर है। उसके बाद में हीरा, हीरा कहाँ पे? हीरा प्रतापगढ़ केसरपुरा क्षेत्र, साथ में बाड़मेर है। बाकी कांच बालू का है, सिलिका सैंड जयपुर वगैरह में। चीनी मिट्टी कहाँ पे होती है? सवाई माधोपुर सीकर में होती है। फायर क्ले अग्नि अवरोधक मिट्टी बीकानेर में होती है, बाल क्ले बीकानेर में होती है। यूरेनियम जो है ये आपका उदयपुर है, खंडेला रोहिला सीकर आदि आदि होता है। ये खनिजों का जो अपन यूं कहें एक प्रकार से लगभग खनिज है, ये इनमें आ गए हैं। तो कैसी लगी आपको CLASS? अगर CLASS अच्छी लगी है तो पहला काम क्या करना आपको, अगर अच्छी लगी है तो आप इसको लाइक करें, अगर अच्छी लगी है तो। उसके बाद में जैसे ही CLASS खत्म हो जाती है या लाइव में आप कमेंट कर रहे हैं, उसके बाद कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें आपको CLASS कैसी लगी। तीसरी चीज, आप इसको शेयर करें, अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाएं। पहली बार अगर आप विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। और ये जो जानकारी है ये लोगों तक पहुंचाओ, क्योंकि एक बात है जो मुझे बहुत ज़्यादा प्रेरित करती है और वो ये करती है कि कर भला तो हो भला, कर भला तो हो भला और अंत भले का भला, कर भला तो हो भला, अंत भले का भला। विदा लेता हूं आपसे। अगर आपने टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन कर रखा है तो GK by NEWARI sir के नाम से टेलीग्राम में जाके सर्च करेंगे, आपको टेलीग्राम मिल जाएगा, ज्वाइन करें आप, वहाँ पीडीएफ वगैरह संपूर्ण जानकारी मिलती हैं। मिलते हैं जल्दी ही नई CLASS में नए जोश नए नॉलेज के साथ। तब तक के लिए लेता हूं अलविदा, बाय बाय, टेक केयर।